नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम आपके लिए लाए हैं immunity booster. गर्मियों में ऐसे कौन से फूड्स का हम इस्तेमाल करें ताकि हम रहें तरोताज़ा और हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज़ हो, हमारी इम्यूनिटी बूस्ट हो। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा एंड तक। हम आपके लिए लाए हैं immunity booster कुछ फूड्स के बारे में जानकारी। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी गर्मियों का मौसम आ गया और अब समय है अपने भोजन में कुछ ऐसे डाइट की जो हमें इस मौसम में रखे तरोताज़ा। इस मौसम में भूख कम लगता है, प्यास ज़्यादा लगती है, पाचन क्रिया भी प्रभावित होती है। तो दोस्तों, ऐसा कौन सा हम फूड्स इस्तेमाल करें, इसलिए हमें अपने खाने में सोच समझकर ही अच्छे डाइट्स का चुनाव करना चाहिए। इस मौसम में पानी वाले फूड्स ज़्यादा उपयोगी माने जाते हैं। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो के ज़रिए हम बात करेंगे कि कौन-कौन से फूड्स को यूज कर हम इस मौसम में अपनी इम्यूनिटी को इंक्रीज कर सकते हैं, अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। Immunity booster में हम बात करते हैं सबसे पहले विटामिन सी युक्त भोजन, जैसे कि नींबू हुआ, संतरा हुआ। ये विटामिन सी युक्त फल हैं जिनका इस्तेमाल हम जूस के रूप में कर सकते हैं। नींबू को तो हम सलाद के रूप में भी यूज कर सकते हैं, अपने सलाद में छिड़क कर, भोजन में छिड़क कर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। विटामिन सी हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में काफ़ी कारगर होती है। दूसरा हम बात करते हैं पानी वाले फल, जैसे तरबूज हुआ, खीरा हुआ, ककड़ी हुआ इत्यादि। पानी वाले फल हमारे पेट के लिए भी सही रहते हैं तथा इस मौसम में हमारे शरीर में वाटर लेवल को भी ये सही रखने में काफ़ी कारगर होते हैं। इनमें लो कैलोरी होती है, जिससे इनका इस्तेमाल वज़न को कम करने में भी किया जा सकता है। Immunity booster है दही। दही एक ठंडा फूड है जो हमारे शरीर में ठंडक एवं भोजन को पचाने में काफ़ी कारगर होती है। दही से हम छाछ बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छाछ हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। इसके बाद हम बात करते हैं पुदीना। गर्मियों में आम की चटनी के साथ पुदीना या कच्चे आम को बॉयल करके या आग में भूज कर उसे जूस बनाना, जिसे पन्ना भी कहा जाता है, इसका इस्तेमाल पुदीना का होता है। पुदीना को एंटी एजिंग भी कहा गया है। ये हमारे पाचन शक्ति को काफ़ी स्ट्रांग बनाती है और शरीर में ठंडक देने का काम करती है। पुदीना की जो सुगंध होती है वो हमारे दिमाग को भी तरोताज़ा रखने में काफ़ी कारगर होती है।
और नेक्स्ट immunity booster फूड है आम। दोस्तों, आम को कौन नहीं जानता है, फलों का राजा एवं गर्मियों में पाए जाने वाला फल आम, जो कि सबका प्रिय होता है। इसमें विटामिन ए पाया जाता है, जिससे कि हमारे बॉडी में रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाने में काफ़ी कारगर होता है। साथ में ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसके अलावा भी गर्मियों में कई ऐसे फूड्स होते हैं, कई ऐसे फल पाए जाते हैं, वेजिटेबल पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को इंक्रीज करने और बूस्ट करने में काम में आते हैं, जिन्हें हम अपने नेक्स्ट वीडियो के ज़रिए आप तक पहुंचाएंगे। तो दोस्तों, बने रहिए इस चैनल में, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए नई नई जानकारियां ताकि आप रहें स्वस्थ। तो मिलते हैं नए वीडियो में इसी तरह की नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।